हेलो आज हम करेंगे chapter number two that is your hardware and software. आज हम hardware और software के बारे में पढ़ेंगे कि hardware क्या होते हैं और software क्या होते हैं। First one is computer is made up of two components. Computer जो है वो दो कंपोनेंट से मिलकर से मिलकर बना है, जो कौन कौन से उसके hardware है और software. सबसे पहले hardware क्या होता है? All the physical parts of computer which can be seen and touch. ऐसे पार्ट कंप्यूटर के जिसको हम क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं और टच कर सकते हैं, वो क्या होते हैं हमारे हार्डवेयर्स। सम पार्ट्स आर, कुछ पार्ट्स हमारे सीपीयू के इनसाइड अंदर होते हैं और कुछ पार्ट्स हमारे क्या होते हैं बाहर, जैसे keyboard, mouse, CPU, hard disk, speakers, monitor etcetera. जैसे कि आप देख सकते हो जो कीबोर्ड है, माउस है, हार्ड डिस्क है, स्पीकर्स हैं, सीपीयू, मॉनिटर, जिनको आप देख सकते हो, टच कर सकते हो, महसूस कर सकते हो, वो क्या होते हैं आपके हार्डवेयर्स। नेक्स्ट क्या है आपका software. Software क्या होता है? A software is a collection of programs that tells computer what to do. जैसे कि software क्या है, computer sorry collection of programs है, बहुत सारे प्रोग्राम्स का क्या है कलेक्शन है जो बताते हैं कंप्यूटर्स की कि कंप्यूटर को क्या काम करना है। फॉर एग्जांपल, जैसे आप पढ़ जब गाने सुनते हो कंप्यूटर कंप्यूटर में या फिर आप मोबाइल फ़ोन में गाने सुनते हो, तो आप सीडी की हेल्प से क्या करते हो, सीडी प्लेयर में उस सीडी को इंसर्ट करते हो। जैसे ही आप सेलेक्ट करते हो सॉन्ग्स को तो आप म्यूजिक को सुन सकते हो, गानों को सुन सकते हो। ठीक है, जो चीज़ें आप टच कर सकते हो जैसे सीडी है, सीडी प्लेयर है, वो क्या है आपके हार्डवेयर्स। लेकिन आप गानों को टच नहीं कर सकते, सिर्फ आप उनको सुन सकते हो। तो यहाँ पर जो सॉन्ग्स है वो क्या है आपका एग्जाम्पल है किस चीज़ का, सॉफ्टवेयर्स का। तो CD and CD player is an example of hardware and songs are an example of software. दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि आप पिक्चर ड्रॉ करते हो अपने कंप्यूटर सिस्टम में with the help of paint और टक्स पेंट। जैसे आपने पेंट का यूज़ किया और टक्स पेंट का यूज़ किया, आपने ड्राइंग की, तो ड्राइंग आप कैसे करते हो, with the help of computer mouse. Computer mouse की हेल्प से आप क्या करते हो, पिक्चर ड्रॉ करते हो। जो आपने टच किया, जिसको आपने फील किया, यानी कि जिसको आपने देखा, वो क्या है आपका माउस। तो माउस क्या है आपका hardware. लेकिन जिसके अंदर आपने ड्राइंग की उसको आपने टच नहीं किया है, वो क्या है आपका software, जैसे कि पेंट और टक्स पेंट। जैसे ये आपके एग्जाम्पल्स हैं। यह आपका क्या है, पेंट है। इस पेंट में आप क्या करते हो, with the help of mouse आप ड्राइंग करते हो। ये आपका टक्स पेंट है, इस टक्स पेंट में भी आप क्या करते हो, ड्राइंग करते हो, स्केचेस करते हो, जो आप जिसको आप टच नहीं कर सकते, with the help of mouse आप क्या करते हो, उसका यूज करते हो।